हेलो स्टूडेंट्स, आइए हम लोग शुरू करते हैं संस्कृत विषय से, जो कि Matric 2021 में Bihar Board में पूछी जाएगी। और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट प्रश्न है, इन प्रश्नों का आना निश्चित है, इसलिए आप लोग इन प्रश्नों को ध्यान से देखें और ये मात्र देखने मात्र से ही याद हो जाएगा। बहुत ही सरल शब्दों में इसको समझाया जाएगा। और इस चैनल पर Edu Villa Point जो मेरा चैनल है, इस चैनल पर आपके लिए मैट्रिक की सारी तैयारी उपलब्ध कराई जाएगी, वो भी बिल्कुल मुफ्त में। इसलिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने वैसे सारे दोस्तों के बीच शेयर करें जो घर पर बैठे हैं और जिनको ना कोचिंग मिल रहा है ना स्कूल मिल रहा है, उनकी तैयारी और उनके कोचिंग और स्कूल का जो प्रॉब्लम है वो सारा प्रॉब्लम इस चैनल के माध्यम से सॉल्व हो जाएगा। आपको कोचिंग और स्कूल नहीं जाते हैं फिर भी आपकी तैयारी पूरी हो जाएगी। इसलिए शुरू करते हैं। पर, हमारे किताब का जो नाम है पीयूषम भाग दो, इसका प्रथम चैप्टर है मंगलम। और इस चैप्टर में 25 प्रश्न मैं आपको करवाऊंगा जो कि ऑब्जेक्टिव होंगे और इससे प्रश्न आते ही आते हैं, इसलिए आप लोग ध्यानपूर्वक इसको देखें और अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है, मंगलम पाठ का प्रथम मंत्र किस उपनिषद से लिया गया है? तो यह जो है मंगलम पाठ का जो प्रथम मंत्र है वह ईशावास्योपनिषद से लिया गया है, जिसका उत्तर होगा सी। तो आप देख सकते हैं मंगलम पाठ का प्रथम मंत्र किस उपनिषद से लिया गया है, तो इसका उत्तर होगा सी, ईशावास्योपनिषद से लिया गया है। और दूसरा प्रश्न है, मंगलम पाठ में कैसे मंत्र संकलित हैं? तो इसका उत्तर होगा बी, मंगलम पाठ में पद्यात्मक मंत्र संकलित है। एक गद्य होता है और एक पद्य होता है। गद्य जिसको जो कहानी के रूप में लिखा रहता है उसको गद्य बोलते हैं, और जो दोहा और कविताओं की तरह लिखा रहता है उसको पद्य बोलते हैं। तो मंगलम पाठ में जो मंत्र संकलित हैं वो पद्यात्मक हैं, इसको याद रखिएगा आप। और तीसरा प्रश्न है, मंगलम पाठस्य रचनाकारः कः अस्ति, मतलब मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है? तो तीसरे प्रश्न का उत्तर होगा सी, महर्षि वेदव्यास। मंगलम पाठ के रचनाकार महर्षि वेदव्यास हैं। चौथा प्रश्न है, यह संपूर्ण संसार किसके द्वारा अनुशासित है? चौथा प्रश्न का उत्तर है परमात्मा। यह संपूर्ण संसार परमात्मा द्वारा अनुशासित है और परमात्मा ही इसे चला रहे हैं। पांचवा प्रश्न है, उपनिषदे कस्य महिमा प्रधानतया गीयते, उपनिषद में किसकी महिमा की प्रधानता गाई जाती है? तो पांचवा प्रश्न का उत्तर होगा डी, परम पुरुषस्य। उपनिषद में परम पुरुष की महिमा गाई जाती है। छठा प्रश्न है, मंगलम पाठे कति मंत्राः संकलिताः सन्ति?
मंगलम पाठ में कितने मंत्र संकलित किए गए हैं? तो सातवां प्रश्न का उत्तर, सॉरी छठा प्रश्न का उत्तर होगा सी कि पंच संहिता। कितने संकलित हैं? तो पंच, पांच हैं ये। ये प्रश्न 2018 के एनुअल में पूछा भी है। तो इस तरह से ये सारे प्रश्न भी भी आई हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, इन सारे प्रश्नों को आप लोग याद करेंगे। नेक्स्ट है सातवां प्रश्न, सत्यमेव जयते किस उपनिषद का मूल मंत्र है? तो ये हम सभी लोग जानते हैं कि सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। तो इसका उत्तर होगा सी, सातवां का सी होगा, सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। नेक्स्ट है हिरण्यम हिरण्यम एन पात्रेण डैश दुष्टये दृष्टये, यह मंत्र किस उपनिषद से उद्धृत है? तो आठवां का उत्तर होगा ईशावास्योपनिषद। हिरण्यमेन पात्रेण ईशावास्योपनिषद दृष्टये, यह ईशावास्योपनिषद में दिखता है। और नौवां पाठ है, नौवां प्रश्न है, मंगलम पाठ में कुल कितने मंत्र हैं, कुल कितने पद हैं? तो ये हम लोग पहले भी देखे हैं, नौवां पाठ में पांच पद हैं, पांच मंत्र हैं। ठीक, जंतो गुहायाम कह अस्ति, दसवां प्रश्न है, जंतो गुहायाम कह अस्ति, तो इसका उत्तर होगा पहला ए तत्वम, जंतो गुहायाम तत्वम सॉरी कह निहित, तो जंतो गुहायाम तत्वम निहित, समझ में आ गया। और ग्यारहवां है, ग्यारहवां प्रश्न है, सत्य का मुंह किस पात्र से ढका हुआ है? तो ग्यारहवें प्रश्न का उत्तर होगा ए हिरण्यम पात्र से। सत्य का मुंह किस पात्र से ढका हुआ है? तो ये हिरण्यम पात्र से ढका हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह है, महतो महियान कह, महतो महियान कह, इसका उत्तर है बी ब्रह्म, महतो महियान ब्रह्म। और तेरहवां प्रश्न है, अणो अणियान कह, तेरहवां प्रश्न का उत्तर होगा डी ब्रह्म, अणो अणियान ब्रह्म। चौथा प्रश्न है, किंग जयम न प्राप्नोति, मतलब किसकी विजय नहीं होती है? तो चौथा सॉरी चौदहवां है, चौदहवां होगा असत्य, मतलब असत्य की विजय नहीं होती है। किंग जयं न प्राप्नोति, किसकी विजय नहीं होती है? इसका उत्तर होगा असत्य, असत्य की विजय नहीं होती। स्टूडेंट्स, ये संस्कृत विषय जो है इससे सौ नंबर के प्रश्न आते हैं और ये काफ़ी सरल विषय होता है। अगर आप इसकी पूरी तैयारी कर लेंगे तो नब्बे प्लस आपके मार्क्स आ सकते हैं। इसलिए संस्कृत को बहुत ही सावधानीपूर्वक और ध्यान से पढ़ने की आवश्यकता है और इसमें बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगता है, यह विषय बहुत जल्दी समझ में आ जाती है। तो आइए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं।
पंद्रहवां प्रश्न है, कह महतो महियान अस्ति। पंद्रहवां प्रश्न का उत्तर है ए, ब्रह्म, ब्रह्म महतो महियान अस्ति। और इस चैनल पर आपके सारे विषय की तैयारी कराई जाएगी, इसलिए आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के बीच भी शेयर करें। किंग जयते, सोलहवां प्रश्न है किंग जयते, तो हम भी जानते हैं कि सत्यम जयते, ठीक, किंग जयते, तो इसका उत्तर पहला होगा सत्यम जयते। खाली स्थान है सत्यम स्थापी हितम सुखम, तो इस खाली स्थान में क्या भराएगा, सत्रहवां क्वेश्चन है, तो इसमें भराएगा हिरण हिरण्यमेन पात्रेण सत्य स्थापिहितम सुखम। और अठारहवां है डैश ना नृतम, तो इसका होगा सी सत्यमेव जयते ना नृतम। और उन्नीसवां प्रश्न है यथा खाली स्थान स्यंदमाना समुद्रे, तो इसका उत्तर होगा सी यथा नद्यः स्यंदमाना समुद्रे। और उन्नीसवां का उत्तर होगा सी। बीस बीसवां प्रश्न है त्वमेव खाली स्थान मृत्यु मेति, त्वमेव खाली स्थान मृत्युम मेति, इसका होगा विदित्वा, त्वमेव विदित्वा मृत्युम इति। और इक्कीसवां प्रश्न है ब्राह्मण मुखम केन आच्छादितम अस्ति, ब्राह्मण मुखम केन आच्छादितम अस्ति। इक्कीसवें प्रश्न का उत्तर होगा ए पात्रेण, ब्राह्मणम मुखन मुखम पात्रेण आच्छादितम अस्ति। और बाईसवां बाईसवां प्रश्न है मंगलम पाठ कहाँ से संकलित है, सॉरी बाईसवां प्रश्न है मंगलम पाठ कहाँ से संकलित है, तो इसका उत्तर होगा मंगलम पाठ उपनिषद से संकलित है। ये 2018 के एनुअल में भी पूछा हुआ है। और तेईसवां प्रश्न है अनोरनियान महतो खाली स्थान महिमान मात्मन मंत्र किस उपनिषद से संग्रहित है, तो यह कठोपनिषद से संग्रहित है। अनोरणियान महतो कठोपनिषद से महिमान मात्मन यह मंत्र कठोपनिषद से संकलित है। और चौबीसवां प्रश्न है नदियां नाम और रूप को छोड़कर किसमें मिलती हैं। चौबीसवां प्रश्न है नदियां नाम और रूप को छोड़कर किसमें मिलती हैं, तो इसका उत्तर होगा समुद्र में। नदियां किसमें मिलती हैं, समुद्र में मिलती हैं। और पच्चीसवां और आखिरी प्रश्न है महान से भी महान क्या है, तो ये है आत्मा। पच्चीसवां का प्रश्न होगा उत्तर होगा आत्मा। तो इस तरह से संस्कृत के पहले पाठ मंगलम के जो Objective हैं, 25 Objective हमने पूरे कराए और इन्हीं में से प्रश्न आने हैं। और आगे भी आपके सारे चैप्टर Objective और सब्जेक्टिव सब करवाए जाएंगे, इसलिए आप लोग इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर करें। सारे Matric 2021 की टोटल तैयारी इस चैनल पर मुफ्त में करवाई जाएगी।